एक महिला डॉक्टर का सोसन पिछले डेल साल से एक साल से चल रहा है उसकी शिकायत बार-बार हो रही है बाउजूद इसके LG सोसन करने वाले MS को बचाने में लगे हुए यह हैरान करने वाली बात है अपने आपने और शायद इसी लिए भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने और भारती जन्ता पार्टी ने LG को ट्रांसपर पोस्टिंग और कारवाही का अधिकार दे रखा है कि जितने भी ऐसे महिलाओं का सोसन करने वाले लोग हैं जितने भी ऐसे महिलाओं के खिलाफ अपराज करने वाले लोग हैं उनका संडक्षन करो ये काम दिल्ली के LG कर रहे हैं आज मैं एक अत्यंत गंभीर मामले का खुलासा आपके सामने करने जा रहा हूँ और आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि किस तरह से दिल्ली के LG के संरक्षन में एक महिला डॉक्टर का सोसन पिछले डेल साल से एक साल से चल रहा है उसकी शिकायत बार बार हो रही है बावजूद इसके LG सोसन करने वाले MS को बचाने में लगे हुए हैं महिला के खिलाफ जाच करा रहे हैं यह हैरान करने वाली बात है अपने आप में और शायद इसी लिए भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने और भारती जन्ता पार्टी ने LG को टरांस्पर पोस्टिंग और कारवाही का अदिकार दे रखता है कि जितने भी ऐसे महिलाओं के खिलाफ अपराज करने वाले लोग हैं उनका संड नक्षण करो ये काम दिल्ली के LG कर रहे हैं ये घटना है दिल्ली के एक सरकारी एस्पताल की वहां काम करने वाली एक महिला डॉक्टर की पीड़ा है उसके साथ हो रहे है सेक्स्वल हरेस्मेंट की एक नहीं अने घटनाएं है लेकिन उस पर दिल्ली के एलजी और स्वास्थ विभाग के अधिकारी जिनको शिकायत मिली उन्होंने कारवाई नहीं की एक महिला डॉक्टर ने अपने एमेस के खिलाफ सेक्स्वल हरेस्मेंट का योन सोसन का आरोप लगाया इसकी शिकायत करने के लिए जो दिल्ली का स्वास्थ सचिव है दीपक कुमार उस दीपक कुमार से बार बार मिलने की कोशिस की दर्जनों बार मिलने की कोशिस की पिछले साल अक्टूबर में दो हजार तेईस अक्टूबर में उस महिला ने शिकायत की और चार महीने धक्के खाने के बाद उस मामले में एक इंटर्नल कमेटी बनाई गई दिल्ली का स्वास्थ सचिव हूँ दीपक कुमार उस महिला डाक्टर से नहीं मिलता बार बार उसको धक्के खाने पड़ते हैं उस महिला डाक्टर से मुलाकात नहीं करता एमेस के खिलाब कोई कारवाई नहीं करता एमेस के खिलाब कोई अफायार दर्ज नहीं कराता जिसे एमेस की गिरिफतारी होनी चाहिए जिसको जेल में बेजना चाहिए जिसके खिलाब कारवाई होनी चाहिए उसके खिलाब कारवाई नहीं करता